हाय एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो हम वीडियो करने जा रहे हैं तो इसमें हम first principal rule से x का derivative मालूम करना सीखेंगे कि x का derivative with respect to x होता क्या है, ठीक है। तो उसके लिए जो सबसे पहला काम है वो ये कि आपको first principal rule के बारे में पता होना चाहिए कि वो किसके बराबर है। तो उसका फार्मूला होता है f dash of x is equal to limit delta x tends to zero और f of x plus delta x minus f of x divide by delta x. अब जो हमें फंक्शन लेना है इस क्वेश्चन में वो है f of x is equal to x, यानी कि फंक्शन x है। तो फिर नेक्स्ट स्टेप हमारा डायरेक्ट हो जाएगा f of x plus delta x और वो एक्स प्लस डेल्टा एक्स के बराबर हो जाएगा, क्योंकि अगर एफ ऑफ एक्स एक्स है तो हम एक्स की जगह x plus delta x replace कर देंगे। अब हम ये वैल्यूज़ जो है ये पुट कर लेंगे उस फार्मूले में जो first principal rule का फार्मूला है। तो limit delta x tends to zero अपनी जगह, f of x plus delta x की जगह एक्स प्लस डेल्टा एक्स लग गया, माइनस एक्स और डिवाइड बाय डेल्टा एक्स, तो एक्स और एक्स को कैंसिल आउट कर देंगे। जो हमारा नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा वो बन जाएगा f dash of x is equal to limit delta x tends to zero delta x divide by delta x, तो वो दोनों भी कैंसिल, तो limit delta x tends to zero one बाकी रह गया। चूँकि डेल्टा एक्स अब बाकी नहीं है, अगर होता तो हम उसकी जगह ज़ीरो पुट कर देते, तो हमारे पास इसका जो derivative आया वो वन ही आया है। तो इससे हमें ये पता चला कि एक्स का derivative with respect to x जो होगा वो वन के बराबर होगा। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में हम first principal rule पर और भी क्वेश्चंस करेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना मत भूलें। Thank you.